आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाऊ डाउनलोड नाओ ओके फ्रेंज तो यहां हमारे पास एक question given है जिसमें बुला गया है कि object is kept in front of a convex lens the distance between e and the real image is 54 cm यानि कि जो object रखा है उसमें और जो image form हो रही है उसकी जो real image form हो रही है उसकी उन दोरों के बीच का जो difference है वो है 54 cm नाओ if the magnification produced is 2 जो magnification produced हो रहा है वो twice है तो focal length of lenses तो basically अगर हम पहले इसका ray diagram बना के समझे तो यह कुछ ऐसा है कि इधर convex lens है यह हमारा axis है इधर कहीं object placed है और यहां कहीं ऐसे एक image form हो रही है erect का inverted doesn't matter कैसे तो image form हो रही है generally inverted ही form होगी क्योंकि convex lens है और real image form हो रही है बन उससे अभी फारक नहीं पढ़ रहा हमें हमें बस यह है कि यह जो distance है यह जो distance है वह हमें 54 cm दे रखा है और यह h i जो है h i by h naught हमारे पास twice है और यह magnification यह जो magnification है वही होता है v by u lens में magnification यह होता है v by u so therefore हमारे पास v जो है वो 2u के equal है अभी हम distance की बात करते हैं हम पहले convention देख लेते हैं कि इसे हम positive ले रहे हां और इस side को हम negative ले रहे हैं इस side positive ले रहे हैं इस side negative ले ठीक है तो जब हम यहाँ से is side जाएंगे तो हम पुरा distance कैसा लेंगे positive ऐक तो देखेए यह distance कितना है u यह distance कितना है U और यह distance कितना है V अभी हम science को consider ना करके बस addition करने के लिए या formula solve करने के लिए जो यह distance का formula है हम अभी सर्फ distance consider कर रहे हैं like absolute value of UN आप बोल सकते हैं तो basically U plus V हमें दिया गया है 54 cm U plus V दिया गया है 54 cm यानि U distance और V distance टेक है and V equals to 2U हमारे पास है तो इसको जब इसके अंदर plug-in करेंगे तो क्या दाएगा 3U equals to 54 therefore U equals to minus 18 cm sorry U equals to 18 cm very sorry very sorry U equals to 18 cm अब जब हम इसको lens formula में रखेंगे lens formula क्या आद कहता है कि lens formula में कहता है कि 1 by V plus 1 by U equals to 1 by F अब जब हम इन values को इसमें रखेंगे तो science के साथ put करेंगे ठीक है तो अभी V क्या है हमारे पास 2U है U कैसा है negative है U कैसा है negative है और यहाँ पर U जो value put करेंगे वो भी negative होगी तो V में हम क्या put करेंगे 1, 2 कितना है U minus 18 क्योंकि अब देखे यह ध्यान से समझना हमने यहाँ U 18 cm निकाला जो कि distance था जो कि distance था कहां से? Length से उसका distance 18 cm है लेकिन जब हम इसको इस lens formula में put करेंगे जब हम इसको lens formula में put करेंगे तो हमें sign convention का ध्यान रखना है sign convention का ध्यान हमें रखना है तो इसलिए जब हम इसको अंदर put कर रहे हैं तो हमें यहाँ पर U जो है वो negative put करना पड़ेगा जो U है वो negative sign के साथ put करना पड़ेगा और जो V है V है वो हम 2U consider करके चल रहे हैं V हम जो consider किया है वो 2U consider करके चल रहे हैं तो V भी हम जो negative sign है उसी के साथ रखेंगे तो 2 minus of 18 plus 1 by minus of 18 equals to 1 by f क्योंकि वीक हमारा 2u के बराबर है ठीक है तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा 1 by f equals to minus 18 minus मतलब 3 times minus 18 upon minus 18 into minus 18 into 2 मतलब यह हमारे पास हो जाएगा जो f हमारे पास आएगा f हमारे पास आएगा वो आजाएगा हमारा इसको हम किल्किलेट करने तो यह कुछ हो जाएगा 2 into 18 by 3 6 यानि हमारा जो f है वो हाएगा हमारे पास 12 cm हमारा जो f है वो हमारे पास आजाएगा 12 cm. अगर हम options में चेक करें तो यही एक option match होता है.